सो हे गाइस, मेरा नाम है अक्षय और मैं आप सभी के लिए लेकर आता हूँ डेली इस चैनल पर latest work from home job. तो आज की जो जॉब वैकेंसी मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ काफ़ी ज़्यादा स्पेशल रहने वाली है। बात करते हैं यहाँ पर आपकी कंपनी की, तो यहाँ पर कंपनी रहेगी आपकी अमेजोन, जहाँ पर अमेजोन ने लेटेस्ट हायरिंग निकाली है फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए। सो गाइज, अगर आप भी एक पार्ट टाइम या फिर फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए आज बिल्कुल सही रहने वाला है। यहाँ पर मैं बिल्कुल आपको डिटेल में बताऊँगा आपकी रिक्वायरमेंट, जॉब प्रोफाइल, काम क्या करना होगा। बस आपको करना इतना है कि वीडियो को आपको एंड तक देखना है ताकि आपसे कोई भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस ना हो। अभी मैं आपको अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर भी लेकर चलूंगा, वहां पर हम डिस्कस करेंगे। सो गाइस, जो भी चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर से लाइक कर देना। अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी सबसे पहले क्वालिफिकेशंस की, कौन-कौन कैंडिडेट इस जॉब को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। सो गाइस, यहाँ पर अगर आपने टेंथ पास, ट्वेल्थ पास या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है या फिर कर रहे हैं तो किसी भी तरीके का कैंडिडेट इस जॉब को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। सो गाइज, अब यहाँ पर आपके काम की बात करते हैं, आपका काम क्या रहने वाला है। सो गाइज, यहाँ पर मैकेनिकल टर्क का वर्क आपको देखने को मिल जाता है। अब इसको किस तरीके से करना है, आइए एक बार मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पर। So without any further delay let's get start the video. So guys, जैसे कि भी आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी स्क्रीन पर। सो गाइज, इसका जो वेबसाइट का लिंक है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दूंगा, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो जब आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा पहुंच जाएंगे अमेजोन के mturk के पेज पर, जहां पर मैं आपको अभी इस जॉब के बारे में बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है make money in your spare time, get paid for completing task, simple task. तो यहाँ पर जो है आपको करना क्या है, अमेजोन की तरफ से यहाँ पर आपको टास्क दिए जाएंगे, आपको उसको कंप्लीट करना है। कंप्लीट करने के बाद आपको अमेजोन की तरफ से पेमेंट मिल जाएगी। सिंपल प्रोसेस दिखने में है लेकिन आपको करने में इतना इजी नहीं होगा क्योंकि अभी आपको इसके बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। तो वीडियो को आपको एंड तक देखनी होगी ताकि आपको इसमें प्रॉपर नॉलेज मैं दे पाऊँ, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है, स्क्रॉल करना है और इसके बारे में अभी मैं और डिटेल में आपको बताता हूँ। आपका जो मेन वर्क रहने वाला है उसके बारे में हम जानेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं what type of work available on Amazon Mechanical Turk. तो यहाँ पर जो है क्या-क्या काम अमेजोन की तरफ से मैकेनिकल टर्क के लिए रहने वाला है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल इन्होंने दिए हुए हैं। इमेज वीडियो प्रोसेसिंग का आपको यहाँ पर काम रहेगा, जैसे कि आपको इमेजेस के जो टैग्स होते हैं उसको इम्प्रूव करना है, साथ में जो सर्च करेंगे एडवर्टीजमेंट उसका टारगेट आपको देखना होगा, कंपनी को हेल्प करना होगा, जो भी बेस्ट पिक्चर होगी उसको आपको रिप्रेजेंट करना है प्रोडक्ट के हिसाब से, ऑडिट करना है यहाँ पर इमेज और वीडियोस को जो भी कंटेंट से रिलेटेड रहेंगे, और साथ में आपको आइडेंटिफाई करना है ऑब्जेक्ट्स को जो भी इमेजिनरी सैटेलाइट से ली हुई फोटोज़ वगैरह होंगी, ठीक है।
अब यहाँ पे उसके साथ साथ आपको डेटा वेरिफिकेशन का भी यहाँ पर काम मिल सकता है। साथ में यहाँ पर आपको कैसे उसको क्लीन अप करना है वो सब आपको यहाँ पर बताया उन्होंने एग्जाम्पल के तौर पर। Removing duplicate content from business listing, तो यहाँ पर जो भी डुप्लीकेट बिजनेस प्रोफाइल्स होती हैं तो उसको आपको चेक करना होगा। अगर ऐसा कुछ मिलता है तो आपको उस कंटेंट को रिमूव करना होगा। आइडेंटिफाई करना होगा जो भी डुप्लीकेट प्रोडक्ट है, जो भी उसकी लिस्ट निकलती है, कैटलॉग्स या फिर इनकम्प्लीट आपकी जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो चेक करना होगा। वेरीफाई करना होगा कहीं जो भी डिटेल आपके फ़ोन नंबर के हिसाब से है, जो भी ऑपरेशन दिया हुआ है रेस्टोरेंट में वो किया है या नहीं किया है। Converting unstructured data about location into well form address, क्या एड्रेस जो भी दिया है प्रोडक्ट के हिसाब से क्या वहाँ पर वो चीज़ मैच कर रही है नहीं कर रही है, आपको वो वेरीफाई करना है। तो इस तरीके के यहाँ पर जो काम होते हैं तो आपको वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने दी हुई है। इंफॉर्मेशन गैदरिंग, तो एक यहाँ पर आपको काम और मिलता है जहाँ पर आपको आंसर करना होता है क्वेश्चंस के mobile device about any topic, ठीक है। साथ में यहाँ पर आपको जो है एक फॉर्म फिल करना होगा, जो भी आपका यहाँ पर सर्वे होता है, वैरायटी ऑफ टॉपिक्स होते हैं उसके ऊपर वो आपको सर्वे क्लियर करना होता है। कंटेंट राइटिंग का आपका यहाँ पर वर्क मिल सकता है, ठीक है, फॉर वेबसाइट से रिलेटेड। साथ में यहाँ पर आपको स्पेसिफिक फील्ड मिलती है जहाँ पर आपको डेटा एलिमेंट मिलते हैं लार्ज नंबर में, जहाँ पर आपको लीगल डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वेरीफाई करने होंगे, ठीक है। तो ये सारा आपका काम रहेगा। डेटा प्रोसेसिंग का काम रहेगा, जैसे कि एडिटिंग और ट्रांसक्राइबिंग का वर्क देखने को मिल जाता है, ठीक है। ऑडियो कंटेंट से रिलेटेड ट्रांसलेटिंग आपको जो है लैंग्वेज वगैरह का लेकर जो है काम मिल सकता है। Rating the accuracy of search result, result वगैरह अगर आपको सर्च करना है उससे रिलेटेड मिल सकता है। Categorising information based on instruction, तो ये सभी काम आपके यहाँ पर रहेंगे। अब यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ, कैसे पैसा यहाँ से निकालना है, मतलब कमाना है निकालना है, कैसे आपका विड्रॉल आएगा वो प्रोसेस भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, become an Amazon mechanical Turk worker, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपका काम क्या है, अगर आपके पास पहले से कोई अकाउंट है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो रिक्वेस्ट वर्कर अकाउंट, ठीक है, क्योंकि हमें काम करना है यहाँ पर और पैसा कमाना है, मेक मनी, तो वो इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपना यहाँ पर साइन इन करना होगा। अभी मेरा यहाँ पर ऑटोमेटिकली साइन इन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा नाम भी लिख के आ रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको भी जब आप इसमें करेंगे ना साइन अप, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पर फिल करनी होगी, जैसे कि आपको अपना नेम, एड्रेस और आपका जो भी यहाँ पर ईमेल एड्रेस होगा, फ़ोन नंबर होगा, ठीक है, तो वो सब डालेंगे तो आपको कुछ उसके बाद लॉगिन करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ पर आपकी जो वर्कर आईडी है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आगे इसका भी काम होगा, किस तरीके से होगा वो भी मैं बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, इसको कॉपी करके रखना है, ठीक है।
इसको करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो मेरे पास काम अवेलेबल है वो कुछ इस तरीके के दो काम देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर मुझे इस काम को करने के 0.02 डॉलर मिलते हैं, ठीक है। एक मिनट पहले ही ये काम मेरे पास आया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 0.5, ओके। इसी तरीके से जो है आप जैसे जैसे इनके काम को करते जाएंगे, वर्क को एक्सेप्ट करेंगे और काम करके इनको दे देंगे, उसके बाद ये रिव्यू में जाएगा, ठीक है। रिव्यू में जाने के बाद ये अप्रूव्ड होगा, उसके बाद आपको जो है पैसे आ जाएंगे आपके बैंक में, ठीक है। वो भी मैं बताऊंगा कैसे आएंगे। इसी तरीके से जब आप इन दो काम को कर लेंगे, तीसरा वाला खुल जाएगा, फिर फोर्थ वाला भी अनलॉक हो जाएगा। इस तरीके से ये अनलॉक होते चले जाएंगे और आप काम करके इनको देते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं आपके डैशबोर्ड की, ठीक है। तो मैं वो भी बता देता हूँ एक बार। तो आपको क्या करना है, डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी आप करके इनको देंगे वो लिस्ट में इस तरीके से बन के आ जाएंगे, किस किस डेट को आपने कितना काम किया है, उसकी अर्निंग कितनी हुई है, बोनस रिवॉर्ड आपको कितना मिला है, टोटल अर्निंग आपकी कितनी हुई है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्रूव्ड आपका कितना हुआ है कैम, वो भी यहाँ पर आपको पता चलेगा। अप्रूवल रेट भी यहाँ से आपको दिख जाएगा। साथ में यहाँ पर पेंडिंग कितना है, रिजेक्ट कितने हुए हैं, रिजेक्शन रेट कितना परसेंट बैठ रहा है वो दिख जाएगा यहाँ से। अप्रूव्ड हिट्स HITS यहाँ पर आपको डॉलर्स में दिख जाएंगे, बोनस कितने मिले हैं, टोटल अर्निंग कितनी हुई है, ठीक है। तो अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी अवेलेबल फॉर ट्रांसफ़र, किस तरीके से ट्रांसफ़र किया जाएगा, अवेलेबल अर्निंग यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। तो अभी यहाँ पर जो है इसका एक प्रोसेस होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसको जब आप कर लेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले काम को देखना है, काम होने वाला क्या है, क्या है इसमें, जैसे कि ये क्विक मार्केट रिसर्च सर्वे का है या फिर मार्केट रिसर्च सर्वे, जो भी यहाँ पर सर्वे के दो काम मिले हैं आपको, उसमें करना कैसे होगा। तो आपको सिंपली प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक न्यू इंटरफेस अपीयर होगा कुछ इस तरीके का। यहाँ से आपको जो है एक्सेप्ट करना होगा किस तरीके से, वो मैं आपको बताऊंगा। टाइम अलाउड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है 90 मिनट, ठीक है। तो 90 मिनट आपको यहाँ पर मिलेंगे इस काम को करने के, जहाँ पर आपको रिवॉर्ड मिलता है 0.02 डॉलर्स का। और यहाँ पर जो हिट्स रेट आप यहाँ पर देख सकते हैं, get paid to take market survey, ठीक है। तो इस तरीके से काम देखने को मिलेगा। आपको क्या करना होगा, एक्सेप्ट पे क्लिक करना होगा। इसको करने के बाद इस तरीके से आपको जो है सारे काम इनके करके देने होंगे, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो कुछ भी शो नहीं होगा पहली बात तो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके का। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो अकाउंट सेटअप है वो कंप्लीट नहीं है। अकाउंट कैसे सेटअप करते हैं इसके लिए मैं ऑलरेडी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, बाकी वरना बहुत सारी Videos भी आपको जो है सेटअप से रिगार्डिंग mturk की यूट्यूब पे मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से जाके भी आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू सेटअप अकाउंट पे कर लेना, उसके बाद आपको जो भी बैंक डिटेल्स वगैरह रहती है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, फिर अपना काम शुरू कर सकते हैं, ठीक है गाइस। अगर कोई भी आपको डाउट है कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। लॉन्ग वीडियो हो गई है थोड़ी सी ज़्यादा, वरना मैं आपको इसका सेटअप भी करके दिखा देता। सो गाइज I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना जिनको Part Time Job की ज़रूरत है। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए बाय गाइज, टेक केयर, जय हिंद।